हेलो गाइज आज कोई वीडियो माम बाइले सर्बे इंको इस्टेडिया ट्याक्योमेटर चेप्र बाट नुमेरिकल लिर आये कुछुू क्योशन राये कुछ हो अट्याक्योमेटर वास सेट अब अट इस्टेशन ए और फॉल्लिग्स वेर अबज़ॉप्ट calculate the original distance between stations and RL of B when the instrument constant is 100 we have a table of instruments in A, A point, this is the benchmark point B instrument station A, benchmark vertical angle, minus 5 degree, 30 min, this is the line of collimation the final distance between 0 times character and minus 5 degree, minus 9 degree, per limit vertical angle, this is the line of collimation. The lines of ellimation are the same as the depression RL of benchmark, 5.0 to 5,0 meters, this work will be seen. अब इसको figure चेह कस्त बंचा बंधा है याई नुब इस तो बंचा ए माचा instrument बैए आलेो A पॉयंट एमा B स्टाफ इस्टेशन बैए आलेो तेसकेर benchmark अरको राइट साइड में बैए आलेो इन्यारको तीन्टेको स्टाफ द्रीडिंग मैं दहाए गचुछुछ यह dot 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 line ले जुन देखाईए कुछा योजे क्यो था आमरो line of collimation और यो B1 रा B2 चे क्यो बन्दाखे रिए B1 महने को जी आमरो line of collimation देखिए middle reading समको distance line of collimation देखिए middle reading समको distance B1 महने को यह बाट B मा एरदाख बाई आलियो आनि B2 बनेको यह बाट बेंचमार्क मा एरदाख बाई आलियो अपा सुरु मा हम यह original distance फाइन करूं distance between stations चाहे original distance between instrument station A and station B A देखि B समको original distance चे नो instrument station A देखि B समको distance वनेगा आमरो किय होता formula ks cos2 theta plus c cos theta हुनच आनि आस पाचिय बनेको आमरो को देखिए instrument constant 100 देखिए इन्टु अब S भनेको आमरो किय होता step intercept यह भनेको top reading minus bottom reading top reading minus bottom reading 2.250 minus 0.750 करनो पर्यो आनि cos2 अब ठीटा भनेको आमरो किय होता vertical angle 8 degree 30 minute है आनि इस प्लस c cos theta म में लेखिए ना किरे c को value जी आमरो किय हम देखिए जीरो हुनच यहला सल्ब कर दाखिए आमरो किया हुचा था 146.723 मेटर हुचा अब एसे गरी हो original distance between instrument station A and station B करनो पर्यों instrument station A and station benchmark आई यह बेंच्मार्क आई यह बेंच्मार्क आई यह किया हुचा था ks cos2 theta plus c cos theta अनि k बनेको 100 y आलियो s बन स्टाफ इंटर्सेट बनेको आमरो बेंच्मार्क आई यह को था 2.450-1.150 cos2 आनि theta बनेको आमरो 5 degree 30 minute एला सल्वगर दाहरे आमरो 128.806 मेटर हुचा A to B पनी बायो A to benchmark पनी बायो अब बनेको आमरो distance between stations बनेको आमरो कती हुचा था अब डिस्टैंस बिट्विन ओरिजिनल डिस्टैंस बिट्विन इस्टैंस बनेको आमरो 146.723 प्लस 128.806 गर दिनी यह को दाहरे 275.529 मेटर हुचा अब फिगर तही बायो आमरो distance between stations बनेको 275.529 मेटर आयो मरी फिगर मा पें देखाए दिन अब यह स्टैंस आमले की निकालनों परशा बन्दाखेदी आमले RL आफ के निकालनों पर्यों पॉइंट B निकालनों पर्यों इसको लागी आब सूरू मा आमले B2 को वैलू फाइन गरूं B2 बनेको अब बर्टिकल दिस्टैंस बिट्विन मिडल वायर एन लाइन अफ कोलीमेशन बिटू फार्मला के चाता के यहास साइन टू थिटा डिवाइड बाइड बाइड टू प्लस C साइन थिटा बैलू फूर करूं के बनेको 100 यहास बनेको आमरे स्टाफ इंटर्षेप्ट 2.452-1.150 आने 2.152 में थिटा बनेको आमरे की होता 5 दिगरी 30 मिनेट अब डिवाइड बाइड बाइड टू बाइड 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 आलो मिडल वायर एन लाइन अफ कोलिमेशन बी वान बनेको फर्मुला से में बही आले हो बैलू पूर कर दा हरे आमरो कतिया आउचा था 21.928 मिटर आउचा बी वान पनी आयो, बी टू पनी आयो अब अब बनेको अब आरल अफ लाइन अफ कोलिमेशन युचु डॉटेट लाइन छा, तिया समका आरल चे कती उन्चा था बन्द हरे आमरो आरल अफ बेंचमार्क, फिगर में याटनो साई आरल अफ बेंचमार्क, प्लस मिडल रीडिंग अफ बेंचमार्क येता बिंजमार्क राइट साइड को चे यही बिंजमार्क को चे मिडल रिडिंग गरे पसी आमरो 1.800 समा को RL आयो और येसमा प्लास भीटू गरते पसी आमरो लाइन अफ कोलिमेशन को RL आमशाए 500.50 प्लास 1.800 प्लास 12.403 ये गरते आमरो RL आयन अफ कोलिमेशन मनेको 514.703 मीटर आउनी बाया अब RL आयन अफ कोलिमेशन प्लास भीटू आमरो RL आयन अफ कोलिमेशन 514.703 प्लास अनी B1 मनेको आमकरते आमचा 21.928 हाथ होगी माइनस अनी मिर्याल रेडिंग अट इस्टेशन B वनेको आमरो 1.500 ये गरते नी ये गरते पसी आमरो 535.131 मीटर आमचा